और तियार जेल से अर्विंद केजरीवाल बाहर निकल चुके हैं दिल्ली से इस वक्त की ये सबसे बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल तियार जेल से बाहर निकल चुके इससे पहले कवाट की जारी तो उनके वकील वहाँ पर पहुँच चुके थे जेल से सिधे मुख्यमंत्री अवास पर केजरीवाल पहुच रहे हैं तिहार जेल से केजरीवाल की रहाई हुई है सुप्रीम कोट ने आज बड़ा फैसला सुनाते हुए केजरीवाल को बड़ी रहत दी आम आदमी पार्टी का रहाले से जश्न की तस्वीरे भी सामने आ रही हैं अब मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल अपनी पार्टी के लिए चुनाफ प्रचार कर सकते हैं तो लोकसवार चुनाफ लगातार जारी है और इस पीच मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल को बड़ी रहत मिली है सुप्रीम कोट की ओर से तियार जल से सुप्रीम कोट से राहत मिली तीहाड जिल से फिलाल अर्विन केजरीवाल बाहर निकल चुके हैं और वो सीधे पहुचेंगे मुख्यमंत्री आवास पर सुप्रीम कोट ने सुप्रीम फैसला सुनाते हुए ये बड़ी राधी तस्वीरे आप देख पा रहे हैं पिछले कई दिनों से शराब घुटाला मामले को लेकर एडी की गिरफ्तारी के बाद से अर्विन केजरीवाल तिहाड जिल में बंद थे और इस बीच आज सुप्रीम कोट ने जब फैसला सुनाया तो उन्हें बड़ी रहात मिली है एक जून तक जमानत मिल गई है अर्विन केजरीवाल को तस्वीरे लगातार आप देख पा रहे हैं तिहाड जिल के ठीक बाहर से ये तस्वीरे हैं जहाँ पर अर्विन केजरीवाल निकलते हुए गाड़ी में जाते हुए आपको नजर आ रहे हैं या से सिधे वो मुख्यमंत्री आवास पर पहुचेंगे हला कि सुप्रीम पोर्ट ने कई सारे रिस्ट्रिक्शन्स लगाए हैं जहाँ पर साफ तोर पर कहा गया है कि ना वो दिल्ली सचीवाले जा सकते हैं ना ही इस केस के बारे में कोई चर्चा कर सकते हैं ना ही गवाहों से मुलाकात कर सकते हैं इसके साथ साथ कई और रिस्ट्रिक्शन्स भी लगाए गए है अर्विन केजरिवाल पर लेकिन बड़ी रहत की बात यह है कि वो प्रचार कर सकते अपनी पार्टी के लिए अम आदमी पार्टी के जो कारे करता थे वो लगातार उनके जमानत की मांग भी कर रहे थे इसे लेकर कई बड़े आरोप भी लगाए जा रहे थे सत्ता पक्ष पर लेकिन इस भी सुप्रीम कोट ने आज बड़ा फैसला सुना दिया है हलाकि एडी ने कहा था कि जमानत नहीं दी जा सकती चुनावी प्रचार वो नहीं कर सकते हैं ये गलत होगा दो अलग अलग तस्वीर है आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं अर्वेंद केजरीवाल तियार जिल से निकलते हुए सीधा मुख्यमंत्री अवास पर पहुचेंगे और दूसरी तस्वीर वो जश्न की तस्वीर आम आदमी पार्टी के जो कारे करता है वो बड़ी संख्या में सडकों पर जंडा लिये निकल चुके हैं और यहां पर केजरीवाल के जैकारे गुंज रहे इस वक्त तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं के जेल से बाहर निकले हैं एक जून के बाद दो जून को दुबारा से उन्हें रिपोर्ट करना होगा लेकिन उससे पहले यह जो बीच का दिन है वो बड़ी रहत की बात है आम आदमी पार्टी के लिए क्योंकि अर्विंद केजरीवाल अब अपनी पार्टी के लिए चुना पर अर्विंद केजरीवाल को जमानत मिल गई है अंतरिम जमानत दे दी गई है दो जून को दुबारा से अर्विंद केजरीवाल को सरिंडर करना होगा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये बड़ा फैसला हुआ है और अंतरिम जमानत मिलने के बाद अर्विंद केजरीवाल तिहार जेल से बाहर आ गए हैं एक जून तक के लिए अंतरिम जमानत मिली है आज सुप्रीम कोट में पांच मिनट से कम के सुनवाई के दौरान केजरीवाल को रहत दे दी गई लगातार शराब गोटाला मामले को लेकर एडी सकती बरत रही है और लगातार कई आरोपियों को गिरफतार भी किया जा चुका है तो अपडेट लगातार आपको बता रहा है अरविंद केजरीवाल के जेल से बाहर आने की जहां पार अब वो सीधा पहुचेंगे वो खिमंत्री आवास पार उनसे मिलने के लिए उनने देखने के लिए आमादमी पार्टी के कारिकरता पहुच चुके हैं तो उनका स्वागत किया जाना है सीए मावास को सजा दिया गया है कुछी देर में वो तिहार जेल से बाहर आएंगे जिसकी तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे कि जब वो सीए मावास पर पहुचेंगे तो किस तरीके से भाव्य स्वागत किया जाता है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल का वो खास तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे लेकिन पहले ये तीन तस्वीरे आपके टिवी स्क्वीन पर है तिहार जिल से ये पहली तस्वीर जहाँ पर मुख्यमंत्री अर्विंद के जिरिवाल जिल से बाहर निकलते हुए सीमावास की और पहुँच रहे हैं तो वही दूसरी तस्वीर सडकों पर पहुँचे हैं आदमी का पार्टी के कारेकरता हो कि आप देख पा रहे हैं आप कारेकरता इस फैसले के बाद से ही बेहद खुश नजर आ रहे हैं तीसरी तस्वीर आप दफ्तर से है जहां पर जश्न मनाया जा रहा है दूसरे को मिठाईया खिलाई जा रही है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तारीफ भी की जा रही है तो लोग आज के दिन का इंतिजार कर रहे थे सौरब भरदवाज की और से ये टिपड़ी भी साम्याई के कर जो आम आदमी पाची के निता है वो बयान दे रहे हैं और कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का सहसला बेहद अच्छा है यहाँ पर लोकतंत्र की जीत हुई है तो हला कि एडी की और से कोशिश की गई थी कि जमानत ना मिले अर्विंद केजरीवाल को पैरवी में कहा गया कि जमानत चुनावी प्रचार के लिए देना ठीक नहीं से पहले इस तरीके की जमानत नहीं मिली है लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने तमाम जो दलीले थी उन्हें इ केजरीवाल 40 दिन बाद शाम 6 बचकर 55 मिनट पर तीहाड जेल से बाहर आ चुके हैं सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जून तक के लिए अंतिरिम जमानत दी है उन्हें दो जून को हर हाल में सरेंडर करने को कहा गया है केजरीवाल दिली शराब मामले में एक अप्रेल से तीह काड जेल में ही बंद रहें और उनकी रात बड़ी ही मुश्किल से गुजरी शुरुआती तोर में जो तस्वीरे सामने आई वहां पर अर्विंद केजरीवाल बहत परिशान भी नजर आएं तो अदालत ने आज दो पैर दो बजे वड़ा फैसला सुना दिया हलाकि उनके वखिल ने 5 जुन तक की रहाई का अनुरोद भी किया था उनका कहना था कि 5 जुन तक रहाई नहीं दी जा सकती है जब तक लोग सभा चुनाव है लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी दलीलों को खारिच कर दिया कोर्ट ने कहा कि चुनावी प्रक्रिया एक जुन को खत्म हो जाएगी और उसके बाद अरविंद केजरिवाल को किसी भी हाल में दो जुन को रिपोर्ट करना होगा ब्लैक गाड़ी के अंदर ये जो तस्वीर आप दे पारा है पहली सीट पर बैठे हुए मुख्य मंत्री अरविंद केजरिवाल चेहरे पर मुस्कान लिये हुए साफ तोर पर जीत का जश्न भी बनाया जा रहा है मादमी पाची के ओर से क्योंकि एडी ने पूरी कोशिश की कि ये जमानत ना मिले लेकिन एडी की सभी दलिलों को खारिच करते हुए सुप्रीम कोट ने सुप्रीम फैसला सुनाते हुए अरविंद केजरिवाल को बड़ी राहत दे दी अंतरिम जमानत का अधार कोट ने कहा कि 22 दिन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा जस्टिस संजीव खनना ने कहा कि अगस 2022 में एडी ने केस दर्च किया उन्हें मार्च 2024 में गिरफतार किया गया डेर साल तक में कहा थे गिरफतारी के बाद में पहले कैसे हो सकती है 22 दिन इधर या उधर से कोई फर्क नहीं पड़ता कोट ने ये दलील देते हुए बड़ी राहत दे दी अरविंद केजरिवाल को तो एडी की अंतरिम जमानत के विरोध में दो दलीले थी एडी का कहना था कि चुनाप रचार जमानत का आधार नहीं हो सकता क्योंकि ये कोई मौलिक या कानूनी अधिकार नहीं हो सकता इडी ने ये भी कहा था कि जमानत देने से गलत मिसाल कायम होगा लेकिन इसके बावजूद भी इन दोनों दलीलों को दरकिनार करते हुए खारिज करते हुए सुप्रीम कोट ने अर्विंद केजरीवाल को जमानत दे दिया इसके बाद से ये जो तस्मीर सामने आ रही है हमादमी पार्टी के जो कारी करता है जश्न मना रहे हैं दूसरे को मिठाई खिला रहे हैं और लोक्तंत्र की जीत भी बता रहे हैं तो अर्विंद केजरीवाल की रहाई योची की है पचास हजार रुपए का उन्हें जमानत बॉन भरना होगा कोट की ओर से ये भी आदेश है और इसके साथ साथ कई सारे रिस्टिक्शन भी लगाए गए हैं कई सारे रोक है अर्विंद केजरीवाल पर जिसके बिना पर बड़ा फैसला सुनाया दिल्ली से से होगी सुशील हमारे साथ जुचके सुशील बड़ा फैसला सुप्रीम कोट का कुछी समय में सीम आवास पर पहुचेंगे क्या तैयारिया वहाँ पर और क्या महौल जी देखें सीदे तोर पर एक बड़ा बड़ी राहत अर्विंद केजरीवाल को जरूर है क्योंकि इस पूरे मामले में कहीं न कहीं अर्विंद केजरीवाल को फिलहाल कोई राहत नहीं मिली है और इस पूरे मामले में अगर राहत के तोर पर देखें तो केवल चुनाओं परचार के लिए ărvind gojriwal को फिलहाल सुप्रीम पोर्ड ने जमानत भी हाला कि जमानत के दोरान कई सर्थे लगाए गई है kanal kaagaya कि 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 वह सीम अपिस नहीं जाएंगे डिली इस वाला नहीं जाएंगे branding पर बिना ऐलजी की अनमती के साइन नहीं करें प कि आर्भरण के जरेवाल के बहर आने तो पिलाला इंडा गटबंधन है उसको एक बड़ी रहां चेगए चुनाओ परक्षार के लिए उसके राजनीतिक क्माइने ज्यादा हो गैंगे क्योंकि फूरे मामले को लेकर UPJP आऺी हमला वर कि उन्हें किसी भी सूरत पे जमानत ना दी जाए लेकिन एडी की कोई भी दरीजिल सुप्रीम कोट नहीं मानी और अर्विंद केजरिवाल को रहा दी अब एक जुन तक अर्विंद केजरिवाल अगर बाहर है और चुनाव परचार कर रहे हैं तो निश्य दोस्ते कहीं न कही वो बीजेपी पर अटैक जरूर करेंगे क्योंकि इससे पहले भी एक आ जा रहा था कि गलत तरीके से उन्हें फसाया जा रहा है अब तो आम आदमी पार्टी को कहने का मौका भी मिल गया है सुशील कि सुप्रीम कोट ने ऐसे ही जमाना थोड़ी न दे दी बेबुनियादा पूटे एटी से सवाल किया कि जब लोगसभा चुनाओ कि तारीकों का गोशना हुआ तभी अर्विंद गेजिरिवाल को गिरिफ्तार क्यों किया गया जबकि केस का इनुनिस्टिकैशन पिसने दो सालों ते चल रहा था बहरहाल आप इस पूरे मामले में कही न कहीं अर्व के जिरिवाल की है इंडिया गड़ बंदन के वो हिस्टेदार है तो और भी राजिनितिक पार्टिया इस पूरे मामले पर सवाल जरूर करेंगे बख्ष पर अब देखना ब्याद है मोगा कि राजिनितिक माइने को लेकर अर्विंद के जिरिवाल क्या कुछ गलीले देते हैं लेकिन जो कंडिशन लगाई गई है उस कंडिशन में ये भी सुप्रीम पोर्ट ने कहा है कि दिली की आफकारी नीत में जो अर्विंद के जिरिवाल की भूमिका है उस भूमिका के मामले में कोई चर्शा नहीं करेंगे तो अब कितनी बातें अर्विंद के जिरिवाल चु लेकिन इसमें भी कई सारे रिस्ट्रिक्शन्स हैं कि वो जो कारवाई उनकी ओपर की गई उसे लेकर कोई भी चर्चा किसी से नहीं करेंगे साथ ही साथ कई और सारे दिशा निर्देश भी सुप्रीम कोर्ट के और से जारी किये गए हैं सुशील लेकिन इमोशनल काट खेले जाएंगे आम आदमी पार्टी के और से अब यह माना जाए कि हवाओं का रुक थोड़ा बदलेगा आप जी देखिए आम आदमी पार्टी के लिए खुशी का माहूल है लेकिन इस पूरे माहूल को एगर राजनीतिक हंचल के बारे में जोड़ें तो यह अपने आपने कही कि बड़ी उतल पूतल करेंगे क्यों के जिरिवाल जब बहार आएंगे तो सीधे तोर पर उन्हें भी पही सादेंगे कि कहीं न कहीं पूरे मामले में परियाब सबूत नहीं मिले और यही आधास देखते हुए उन्हें जमाना दी गई लेकिन अगर इस पूरे मामले के कि रूमाज से देखते हैं अगर जमाना दीडे तो शुक्री जमाना करेंगे